कि नमस्कार आप सभी का डीजी स्कुल में स्वागत है आज हम लोग सात्मा क्लास का अगनिक जो हम लोग पिछले वीडियो में भी पढ़ें हैं इस चैप्टर को एकिक नियम हम लोग कोश्चन नंबर 4 तक हम लोग किये थे आगे हम लोग उसको बढ़ाते हैं वो जैसे हम लो होता है जितना कभी मूले निकालना हो फिर हम लोग उसका निकाल लेते हैं तो हम लोग कोश्चन नंबर 4 तक किये थे कोश्चन नंबर 5 आपके लिए छोड़ दिये हैं आप उसको बना के देखिएगा तो हम अभी यहां पर जब ही बनाएंगे तो एक एक दो दो कोश्चन आपके लिए कुछ-कुछ कोश्चन को छोड़ते जाएंगे जिससे आप उसको देख करके बनाने का कोशिस कीजिएगा आईए हम लोग कोश्चन नंबर 6 सुरू करते हैं एक बस 65 किलोमेटर की दूरी 30 मिनट में तै करती है 179 किलोमेटर जाने में उसे कितना समय लगेगा तो सबसे पहला चीज हम लोग देखेंगे कि हम लोग से पूछता है कितना समय लगेगा तो जब भी हम लोग लाइन जो लिखेंगे सेंटेंस उस सेंटेंस में समय को हम लोग राइट साइड लिखेंगे जो फाइंड करना होता है उसको हम लोग लास्ट में लिखेंगे तो तै करती है इसलिए एक किलोमीटर दूरी कितना मिनट में तै करेगा तो 30 बटा 65 यह इतना मिनट में तै करती है ठीक है अब हम लोग देखते हैं क्या वो बोला है 179 किलोमीटर तो हम लोग यहाँ पे लिखेंगे इसलिए 179 किलोमीटर दूरी 30 बटा 65 इंटू 179 यहाँ जो भी आएगा यह मिनट होगा यह मिनट में तै करती है तो हम लोग इसको स्वाल कर लेंगे हम लोग इसको काटेंगे हम लोग ना तो हम लोग देखते हैं 13 से 13 पचे 65 इसको तेरह से काट लेंगे तेरह एकम तेरह तेरह तियां उन्चालिस यह फाइव पांच एकम पांच पांच शक्तिस यहाँ ओगे शिक्स इंटू तेरह बराबर 78 मिनट इसको हम लोग लिख सकते हैं 1 घंटा 18 मिनट मतलब इसको हम लोग ऐसे लिख दो या एकिक नियम में हम लोग को पता है कि पहले एक का निकालना पड़ता है यहाँ एक का दिया हुआ है और पुछता है तीन माचिस के डिबों में तिलियों की संख्या कितनी होगी तो संख्या किसका पुछता है तिलि का इसलिए जो हम लोग जो सेंटेंस लिखेंगे यहाँ पर यह लिखेंगे चुकी एक माचिस के डिबे में पचीस तिलिया है तो तिलिया को हम लोग राइट सैड में लिखेंगे तिलिया है ठीक है अब हम लोग यहाँ पर यह एक का दिया हुआ है अग तीन का पुछता है तो हम लोग को यहाँ पर एक का निकलने का तो आओ सकता है नहीं तो हम लोग डिरेक्ट लिखेंगे इसलिए तीन माचीस के डिबे में पचीस एक का दिया हुआ है तीन का निकलना है मतलब जादा होगा, मतलब हम लोग उसको multiply करेंगे, गुना करेंगे तो हम लोग लिखेंगे यहाँ पर पचीस गुने तीन तीलिया है तो यह हो गया पच्छत्तर तीलिया ठीक है? यह तीन माचीस के डिब्बे में कितनी तीलिया होगी, पच्छत्तर तीलिया होगी ठीक है? तो यहाँ हम लोग देखें, एक माचीस के डिब्बे में पचीस तीलिया थी, तीन माचीस के डिब्बे में कितनी होगी? तो एक का दिया हुआ था, तीन का निकालना था मतलब जादा स्तिली का संख्या होगा, जादा होगा तो क्या करेंगे हम लोग? मल्टिपलाई करेंगे, इसलिए हम लोग यहां पर मल्टिपलाई किया है, गुना किया है यहां कोश्चन नमबर 10 बना रहे हैं, 9 इसी के जैसा है, इसके अधार पर आप 9 बनाईएगा 45 आदमी एक तलाब को खोदने में 21 दिन का समय लगाते हैं उसी तरह के तलाब को 35 दिनों में खोदने के लिए कितने आदमी क्या हो सकता होगी यहां पर पुछता है कितने आदमी मतलब आदमी को हम लोग राइट साइड में रखेंगे तो हम लोग यहाँ पर लिखेंगे जस्ट इसको उल्टा लिखेंगे चुकी 21 दीन में एक तलाब को 45 आद्मी खोदते हैं ठीक है हम लोग ऐसे लिखेंगे इसलिए एक दिन में कितना एक दिन में एक ही तलाब को कितना आद्मी लगेगा तो यहाँ हम लोग समझेंगे इस बात को यह कहता है 21 दिन में 45 आद्मी लगता था एक दिन में एदी खोलना होगा तो आदमी का संख्या को बेसी बढ़ाना होगा हम लोग को है ना तो आदमी का संख्या को बढ़ाने के लिए हम लोग को मल्टिप्लाई करना पड़ेगा simple है कि 21 दिन में 45 आदमी लगता था तो एक ही दिन में तियार करना होगा तो संख्या बेसी होगा आदमी का हम लोग लिखेंगे एक दिन में एक तलाब को खोदने के लिए कितना आदमी चाहिए 45 गुने 21 आदमी खोदते हैं ठीक है अब यह पुछता है कितना दिन में खोदना हम लोग को 35 दिनों में तो अभी एक कम हो जाएगा न एक दिन में गुना किये थे 35 दिन में भागा दे देंगे हम लोग एक तलाब को 45 गुने 21 भागा 35 इतना आदमी तलाब को खोदने के लिए चाहिए हम लोग को अब हम लोग इसको डिवाइट कर लेंगे मल्टिप्लाई करेंगे इसको सॉल्व करते हैं तो हम लोग पहले साथ से काट लते हैं साथ पच्छे 35 असातिया 21 पांच नवा 27 नौ गुने तीन मतलब कितना आदमी चाहिए हम लोग को 27 आदमी हमको चाहिए यहां कोश्चन कहता है पानी की टंकी का 5 बटा 6 भाग भरने में 30 मिनट का समय लगता है तो पूरी टंकी पूरी टंकी का मतलब होता है एक टंकी को भरने में एक भाग को भरने में ठीक है तो हम लोग यहाँ पे लिखते हैं पानी की टंकी का 5 बटा 6 भाग 30 मिनट में भरता है ठीक है इसलिए पानी की टंकी का एक भाग कितना दमें भरेगा ये 5 बटा 6 भाग को भरता है एक भाग को भरने के लिए तो यहाँ पर ये डिभाइड हो जाएगा यहाँ भागा हगा 5 बटा 6 इसको जब हम लोग करेंगे तो 30 गुने 6 बटा 5 हो जाएगा ये काट लेंगे बराबर 36 मिनट ठीक है एक विद्याले में 120 बच्चों के लिए 20 दिन का अनाज था ठीक है 120 बच्चा कितना दिन अनाज खाता 20 दिन मतलब हम लोग यहाँ पर अनाज को एक मान लेंगे पूरा अनाज 120 बच्चों के लिए 20 दिन का एक अनाज था 8 दिन के बाद उसमें 40 बच्चे और आ गए तो 8 दिन में ये लोग खाया होगा भी तो कुछ तो अनाज ना जो अनाज खाया होगा उसके बाद कितना अनाज मेरे पास बच्चा वो निकालेंगे हम लोग और फिर तो हम लोग पहले इसको लिखते हैं ऐसे दिखिएगा समझने का कोशिस कीजिएगा पहला कहा 120 बच्चों के लिए 20 दिन का अनाज था 8 दिन के बाद तो पहले हम लोग देखेंगे हम लोग निकालेंगे कि 8 दिन के बाद कितना अनाज बचा तो हम यहाँ पे लिखेंगे चुकी 20 दिन में 120 बच्चे पूरा अनाज खाते थे ठीक है हम लोग इसको मान लिए है पूरा अनाज को एक अनाज इसलिए एक दिन में खाना होगा 120 बच्चा को तो कितना अनाज खाएगा तो एक बटा 20 हो जाएगा यह इसलिए आठ दिन में कितना खाएगा ये निकालेंगे हम लोग आठ दिन में 120 ही बच्चा है एक बटा बीस आठ है से लिखेंगे इसलिए कि ये जस्का तस रहेगा इससे कोई लेना देरा नहीं है हम लोग इस तो काटेंगे चार दूनी आठ चार पच्चे बीस बराबर दू बटा पांच भाग जो है ये लोग खा गया अनाज का ठीक है अब मेरे पास सेस जो बचा वही अनाज ना आगे चलेगा है तो हम लोग लिखते हैं सेस अनाज एक माइनस दू बटा पांच तो हम लोग यहाँ पे लिखेंगे पांच माइनस दू मतलब तीन बटा पांच भाग ये मेरे पास बचा हुआ है पहले हम लोग निकाले बीस दिन में एक सो बीस बचा एक अनाज खाता था मतलब एक भाग खाता था एक दिन में कितना खाएगा तो एक बटा बीस आठ दिन में कितना खाएगा तो दू बटा पांच भाग खा गया सेस कितना बचा तो एक में से दो बटा पांच को माइनस कर देंगे तीन बटा पांच भाग बचा अब यही तीन बटा पांच भाग चालिस बच्चा और आ गया वो मिलके खाएगा आठ दिन के बाद बच्चों की संख्या कुल कितनी हो गई 120 पहले से था और 40 बच्चा और आ गया तो 120 प्लस 40 160 बच्चा हो गया अब हम लोग यहां लिखेंगे चुकी 120 बच्चे एक भाग अनाज को अनाज को 20 दिन में खाते थे खाते थे ठीक है इसलिए एक बच्चा एक भाग अनाज को कितना दिन में खाएगा तो 20 गुने 120 दिन चलेगा यह अनाज ठीक है अब मेरे पास बच्चा 160 बच्चा है तो 160 बच्चा एक भाग को कितना दिन में खाएगा 20 गुने 120 भागा 160 फिक है यह हो गया एक भाग का अब प्रश्ण है इसको हम लोग पहले काट लेते हैं यह हो गया मेरा 15 दिन यदि 160 बच्चा होता तो यह अनाज चलता 15 दिन अब कहता है क्या मेरे पास अनाज बच्चा हुआ कितना है तो 3 बटा 5 है इसलिए 160 बच्चा 3 बटा 5 भाग अनाज को कितना दिन में खाएगा तो 15 गुने 3 बटा 5 बराबर 9 दिन ठीक है तो 160 बच्चा 3 बटा 5 भाग को कितना दिन में खाएगा 9 दिन में खाएगा फिर से एक बार समझ लिजेगा 8 दिन तक वो 120 ठो खा चुका था 8 दिन के बाद बच्चा का संख्या हो गया 120 प्लस 40 160 120 बच्चा एक भाग अनाज को 20 दिन में खाता है एक बच्चा वही अनाज को कितना दिन में खाएगा तो 20 गुने 120 दिन में खाएगा 20 दिन में खाएगा अब 160 तो कम दिन में खाएगा तो 20 गुने 130 भागा 160 कर देंगे तो यह आगे हम लोग का solve करने के बाद 15 दिन अब 160 बच्चा जो है 3 बटा 5 भाग को कितना दिन में खाएगा तो 15 बटा 5 ठीक है तो 9 दिन और चलेगा यह आनाज हम आसा करता है कि यह साइद आपको समझ में आया होगा कॉमेंट बॉक्स में लिखिएगा और यदि आपको अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर जरूर कीजेगा पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद